नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel tech boy Mukesh में। दोस्तों आज के वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले है, क्योंकि आज के वीडियो मैं आपको बताने वाला हूं कि आप poco का कोई भी फ़ोन यूज करते हैं, चाहे ओल्ड हो या न्यू हो, उसमें आप लोग डिस्प्ले Fingerprint Lock kaise lagaenge। आज की वीडियो मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूं, जो कि लाइव प्रोसेस दिखाऊंगा डिस्प्ले Fingerprint Lock लगा के और जो अनलॉक करके डिस्प्ले Fingerprint के द्वारा सब कुछ आपको लाइव दिखाऊंगा। दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और सबसे पहले आपके फ़ोन में जो भी लॉक लगा है, पासवर्ड लगा है, पैटर्न लगा है, उसको हटा दीजिए। इसके बाद आप लोगों को प्ले स्टोर ओपन करना है, यहाँ पे सर्च करना है touch lock screen. Touch lock screen search करने के बाद बहुत से एप्लीकेशन दिखाई देंगे, जिनमें से आप लोगों को यही वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। ध्यान से देख लीजिए, बहुत ही छोटा एप्लीकेशन, आप इसको ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। एक मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं और ध्यान रहे, डाउनलोड करने से पहले इस वीडियो को लाइक जरूर करना है। आप इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पे लेफ्ट साइड में वॉलपेपर का ऑप्शन दिखाई देगा। वॉलपेपर के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। अनेबल परमिशन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे परमिशन मांगेगा, तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे सभी एप्लीकेशन की लिस्ट आ जाएगी, आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन इंस्टॉल रहेंगे। अब यहाँ पे हमको क्या करना है, टच लॉक स्क्रीन को भी परमिशन दे देना है यहाँ से ऑन करके। अब बैक आ जाना है, फिर से आपको उसी ऑप्शन पर क्लिक करना है वॉलपेपर वाले, और इसके बाद फिर से आप लोगों को टच लॉक स्क्रीन को यहाँ से ऑन कर देना है। अब इसके बाद बैक आना, फिर से आपको वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर से परमिशन मांगेगा तो यहाँ पे अलाउ पर क्लिक करके परमिशन दे दीजिए। फाइनली जब आप सारी परमिशन दे देते हैं, इसके बाद आपको कुछ वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पे वॉलपेपर को डाउनलोड नहीं करेंगे, डिस्प्ले Fingerprint Lock लगाएंगे, लाइव प्रूफ दिखाएंगे सब कुछ, इसलिए वीडियो के एंड तक बने रहिए। सबसे पहले आप लोगों को किसी भी एक वॉलपेपर पर क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद इस पूरे डिस्प्ले में किसी भी एक स्थान पे आपको चार बार क्लिक करना होगा। एग्जाम्पल के लिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, मैं चार बार क्लिक करता हूँ। इसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, वहीं पे फिर से आप लोगों को चार बार क्लिक करना है। इसके बाद आप लोगों को फिर से नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आ जाता है। चार अंकों का कोई भी पासवर्ड आप लोग यहाँ पे बना सकते हैं। उसी पासवर्ड को दोबारा एंटर करके कंफर्म कर दीजिए। इसके बाद सेलेक्ट योर क्वेश्चन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। कोई भी एक सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट करेंगे, उसका आंसर आप अपने मन से कुछ भी यहाँ पर लिख दीजिए, one two three four five कुछ भी आप लोग ए बी सी डी कुछ भी लिख दीजिए। इसके बाद आपको सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे ध्यान देना है, जब आप सबमिट के बटन पर क्लिक कर देते हैं उसके बाद कुछ इस तरीके से आप लोगों को आपके द्वारा चूज किए गए वॉलपेपर के हिसाब से अलग-अलग थीम देखने को मिलती है। जो भी थीम आप लोगों को पसंद आए उस पर क्लिक करेंगे। लेफ्ट साइड में येस का ऑप्शन दिखाई देगा, येस के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब फाइनली इस एप्लीकेशन को हम लोग क्लोज करेंगे, अपने फ़ोन को लॉक करेंगे और लाइव प्रूफ आप लोगों के सामने अनलॉक करके दिखाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने अपने फ़ोन को लॉक कर दिया।
अनलॉक करते हैं, स्विप टू ओपन वाला लॉक हमने लगाया अपने सेटिंग से, जो यहाँ पे स्लाइड करने के बाद स्विप करने के बाद हमारा फ़ोन ओपन हो जाता है। लेकिन जब हम यहाँ पे स्विप करते हैं तो ओपन नहीं होता है, बल्कि डिस्प्ले फिंगरप्रिंट मांगता है। कोई भी कहीं भी टच करता हमारा फ़ोन अनलॉक नहीं होगा। जहाँ पे हमने चार बार क्लिक किया था वहीं पर दो बार क्लिक करेंगे तुरंत हमारा फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। और आपको अपने फ़ोन में फेस लॉक लगा लेना है, जिससे कि जब आप दो बार क्लिक करेंगे तभी आपका फ़ोन अनलॉक होगा और कोई करेगा तो अनलॉक नहीं होगा। अगर वीडियो पसंद आई दोस्तों, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।